Okay, next is enzymes. Enzymes से क्या समझते हो? एंजाइम्स एक्चुअली में क्या होता है? एंजाइम्स एक बायो कैटलिस्ट की तरह काम करते हैं। एक्चुअली में अगर हम बायो के हिसाब से एंजाइम्स को, अ, बताते हैं कि वो क्या होता है, तो जब लोग खाना खाते हैं तो, अ, वो डाइजेस्ट कितने दिन में हो जाता है? एक दिन, फ्यू आवर्स समथिंग, दो दिन, कुछ टाइम पीरियड में डाइजेस्ट हो जाता है खाना। ये काम कौन करता है डाइजेस्ट इतनी जल्दी जो हमारे बॉडी में होता है वो किसकी वजह से होता है? वो एंजाइम्स की वजह से होता है। अगर एंजाइम्स ना हो तो क्या आपको पता है आपकी एक मील डाइजेस्ट करने में आपको 50 से 100 साल लग सकते हैं? सोचो कितना बड़ी बात है, मतलब कितनी अजीब बात है। अगर आपने एक मील खाई तो आपको वो डाइजेस्ट करने में 50 इयर्स मिनिमम लग सकते हैं विदाउट एंजाइम। तो एंजाइम क्या होता है? ये एक बायो कैटलिस्ट की तरह काम करता है। चलो समझते हैं। Enzymes nitrogen containing complex organic compounds होते हैं, ठीक है, जिनमें नाइट्रोजन पाया जाता है, ठीक है। तीन चीजें से ये मेन बने होते हैं, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। एंजाइम्स क्या करते हैं? ये किसी भी रिएक्शन को बहुत फास्ट कर देते हैं प्लांट्स और animals and animals at ordinary temperature and pH. Certain pH, certain temperature पे ये क्या करेंगे? ये क्या करेंगे? उसकी रिएक्शन को फास्ट कर देंगे। जैसे मैंने अभी डाइजेस्टिव वाले एक आपको एग्जांपल दिया, सिमिलर उसकी तरह ये क्या करेगा? ये उसको बढ़ा देता है, रेट ऑफ रिएक्शन को फास्ट कर देता है हमारी बॉडी में। दे रिएक्ट एज अ या they work as a bio catalyst. तो बायो कैटलिस्ट का क्या मतलब है? कैटलिस्ट का सिंपल मतलब क्या होता है? जो रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करता है, रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करता है और without taking part in it. ये हम कैटलिस्ट अभी तक पढ़ते आए हैं। तो ये भी यही करेगा। अब क्योंकि ये बायोलॉजिकल ये काम कर रहा है, मतलब हमारी बॉडी में ये काम हो रहा है, तो इसको हम बोलते हैं बायो कैटलिस्ट। मतलब हमारी बॉडी में जो रिएक्शंस चल रही हैं, केमिकल रिएक्शंस इतनी सारी, ये किसकी वजह से तेज चल रही हैं? ये हमारे एंजाइम्स की वजह से फास्ट मूव करती हैं और फास्ट जो है ये चीजें होती हैं। समझ में आ गया सबको? So it, uh, act as a bio catalyst. Now अगर हम बात करें एंजाइम्स के नॉमेनक्लेचर की, तो इनको जनरली जिस कंपाउंड से पाए जाते हैं या जहां से भी ये जो कंपाउंड इसमें पाया जाता है या जिस कंपाउंड से ले दे के बने होते हैं उसी के बेसिस पे इनका नाम रख देते हैं। जैसे कि माल्टोस, अगर हम माल्टोस को ब्रेक करते हैं तो वो बनाता है glucose, N times of glucose बनाता है। क्या बनाता है? एन टाइम्स ऑफ ग्लूकोज बनाता है। अब ये किसी के प्रेजेंस में करता है ये चीज, किसके प्रेजेंस में? माल्टेज, माल्टेज, तो इसका नाम रख दिया माल्टेज। फिर से समझो क्या बोला मैंने, they are generally named after the compound और class of compounds upon which they work. जिसके थ्रू ये वर्क हो रहा है, जिस जो कंपाउंड यहाँ पे काम कर रहा है उसके बेसिस पे इनका नाम रख देते हैं। The enzyme that catalyses the hydrolysis of maltose, मतलब माल्टोज का अगर आप हाइड्रोलिसिस कर दो, हाइड्रोलिसिस कर दो तो ये क्या बना देता है? हाइड्रोलिसिस कर दो तो ये ग्लूकोज बना देता है। तो इसका नाम क्या रख दिया? इसका नाम हमने माल्टेज रख दिया।
ठीक है, माल्टेज, ठीक है ma'am. So sometimes enzymes are also named on the type of reaction being catalyzed. For example, the enzymes, जैसे कि आपने एक रिएक्शन सुनी है ना जो हम लोग पढ़ते हैं रिडॉक्स रिएक्शन, जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होता है। तो ऐसी कोई अगर चीज हो रही है, कई बार इनको रिएक्शन के बेसिस पे भी नाम दे देते हैं। जैसे कि अगर कोई रिएक्शन है जिसमें कैटलाइज होके ऑक्सीडेशन भी हो रहा है एक सब्सटेंस का, सब्सटेंस का, साइमल्टेनियसली रिडक्शन हो रहा है दूसरे सब्सटेंस का, तो उसका नाम क्या हो जाता है? उस, उसका नाम हो जाता है ऑक्सीडो रिडक्टेज। क्या नाम हो जाता है? ऑक्सीडो रिडक्टेज। ऑक्सी क्योंकि ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ऑक्सीडो, और रिडक्टेज क्योंकि रिडक्शन भी हो रहा है। अब आप बार बार देख रहे हो वहां पे नाम रखा माल्टेज, नीचे नाम रखा ऑक्सीडो रिडक्टेज, तो कुछ चीज कॉमन दिखी हमें, एज वाला जो वर्ड है ए एस ई। तो हाँ भाई, हम कई बार एंजाइम्स को, मोस्टली हम एंजाइम्स को एंड करते हैं ए एस ई वर्ड से। क्लियर है सबको? ओके, फिर से समझा दूं क्या एंजाइम्स क्या होता है, जो बायोकैटलिस्ट की तरह काम करते हैं हमारी रिएक्शन, हमारी बॉडी की रिएक्शंस में, ठीक है। हमारी बॉडी की जितनी भी रिएक्शंस हो रही हैं उनको फास्ट कर देते हैं, ठीक है, हम समझ गए। नॉमेनक्लेचर की बात करें तो किसी जिस भी कैटलिस्ट, कोई भी यहाँ पे जो हम काम कर रहे हैं, माल्टोज में जैसे ही हम काम कर रहे थे, तो वहां पे क्या किया हमने, इसका नाम माल्ट एज रख दिया, माल्टेज, ठीक है, ठीक है मैम। अब अगर हमने बोला कि कई बार ये रिएक्शन के बेसिस पर रख दे-, रख देते हैं, जिसका सबसे फेमस एग्जांपल होता है ये ऑक्सीडो रिडक्टेज वाला, क्योंकि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन साइमल्टेनियसली एक ही कंपाउंड की वर्क कर रही होती है, एक की ऑक्सीडेशन दूसरे का वहीं पे साइमल्टेनियसली रिडक्शन हो रहा होता है, तो नाम क्या हो जाता है, ऑक्सीडो रिडक्टेज नाम हो जाता है। क्या नाम हो जाता है? ऑक्सीडो रिडक्टेज नाम हो जाता है। क्लियर है? ठीक है मैम, समझ गए। तो एज एज दोनों में आ रहा है। Now similarly the enzymes which catalyse the hydrolysis of substrate are called hydrolase. भैया हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं तो अब हाइड्रोलेस कह दिया उसको हमने, तो एज वर्ड से ये एंड होते हैं, ठीक है। कोई नॉमेनक्लेचर इनका बहुत बड़ा नहीं होता, so they ended with the word, end करते हैं हम ज्यादातर इसके, इसको एज से। किसको एंड करते हैं इनके? नॉमेनक्लेचर्स को। नेमिंग जब करते हैं तो एंड करते हैं ज्यादातर मोस्टली एज से, ठीक है। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो है हमारा विटामिन्स। विटामिन्स दो चीज, दो वर्ड से मिलके बना है। विटामिन्स कैसे बना है? V I T A M I N S. तो ये दो वर्ड से मिलके बनता है, जिसमें फर्स्ट वर्ड है आपका वीटा, वीटा जिसका मतलब होता है, या विट लिख लो केवल, विट जिसका मतलब होता है वाइटल। वाइटल, वाइटल मतलब समझते हो ना, बहुत वाइटल है ये चीज, right, so that is vital. और अमीन, नेक्स्ट क्या आ रहा है? अमीन। तो एक्चुअली में ये यहाँ पे ई होता था, पता है विटामिन जो है ना उसमें विटामिन में एस नहीं होता था, ई होता था। एकदम स्टार्टिंग में मैं बात बता रही हूँ। एक तो वाइटल हो गया, वाइटल मतलब बढ़िया, वाइटल चीज है ये, बहुत जरूरी चीज है, वाइटल चीज है, ठीक है, तो वो तो वाइटल का मीनिंग हो गया।
एग्जैक्ट हिंदी मीनिंग मुझे नहीं याद आ रहा वाइटल का, सो आई होप आप समझ रहे होगे वाइटल मीनिंग। नेक्स्ट है अमीन्स। अब अमीन क्या होता है मैम? एन एच टू ग्रुप होता है अमीन तो। हाँ भाई, यहाँ पे एक्चुअली में जब विटामिन बना था तो विटामिन्स को हम बोलते थे कि वाइटा, वाइट अमीन, मतलब विटामिन मीन एन ई लगता था। क्यों ऐसा होता था? क्योंकि पहले ये चीज बताई गई थी कि विटामिन्स जो होते हैं उनमें अमीन ग्रुप होता है। तो ये ई से हटाया किसने और क्यों, ये क्वेश्चन आया। तो भाई ये जो ई है इसलिए हटा दिया गया क्योंकि बाद में ये चीज़ जब, मतलब जैसे जैसे मॉडरेट वर्ल्ड के थ्रू हम, अ, मतलब आगे बढ़ने लगे, हमें पता चला, ये चीज़ साइंटिस्ट को पता चली कि अमीन ग्रुप एक्चुअली में विटामिन्स में नहीं पाया जाता है। तो अब नाम तो रख दिया था, तो उस नाम को हम कैसे पूरा नाम बदल के कुछ और रख दें, तो उसमें क्या किया गया, चेंज कर दिया गया इसके नाम में, ये जो ई है इसको हटा दिया और इसकी जगह एस को शिफ्ट कर दिया, तो इसका नाम हो गया विटामिन्स। क्लियर है सबको? ओके, विटामिन अच्छा सबने सुना होगा, vitamin, vitamin D, vitamin C, इसकी, अ, मतलब समथिंग कि आपके बॉडी में विटामिन की कमी है, ये टैबलेट खा लो। कई लोग तो बिना किसी के सजेशन के टैबलेट्स खाने लगते हैं विटामिन की। तो विटामिन ज़्यादा होना और विटामिन कम होना दोनों ही बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक हो सकता है बॉडी के लिए। अगर विटामिन ज़्यादा हो जाते हैं तो भी हमें प्रॉब्लम हो जाती है बॉडी में, अगर विटामिन कम हो जाते हैं, डेफिशिएंसी हो जाती है उनकी, तो भी हमें प्रॉब्लम हो जाती है बॉडी में। तो इसीलिए कहते हैं कि विटामिन्स जब भी आप, अ, यूज करते हो, कोई भी विटामिन टैबलेट खा रहे हो, कोई भी चीज़ खा रहे हो, तो हमें हमेशा कंसल्ट कर लेना चाहिए फर्दर फर्दर डॉक्टर से, राइट? क्योंकि विदा-, विदाउट एनी कंसल्टेशन हमें कोई भी विटामिन्स की टैबलेट्स नहीं लेनी चाहिए। ये एक बहुत बेसिक चीज़ है क्योंकि विटामिन्स की टैबलेट्स बहुत लोग खाते हैं। इनफैक्ट मेरी फैमिली में कई ऐसे लोग हैं जो विटामिन्स की टैबलेट लेते हैं without the prescription of the doctor, right? तो ऐसा नहीं करना होता, ठीक है। नाउ अब तो सुधर गए काफ़ी, <laughs> तो आप ऐसा नहीं करना, ठीक है। Now vitamins are group of organic compounds which are required in very small amounts for the healthy growth and functional of, I mean, of an animal organism. बहुत कम अमाउंट में हमको इसकी ज़रूरत होती है हमारे नॉर्मल बॉडी में, तो हमको उतना ही अमाउंट में इसको लेना भी होता है। कई तरीके के विटामिन्स होते हैं हमारी B six, B twelve, H, A, E, D, K, C, B nine and so on so on so on, ठीक है। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन ऑफ विटामिन्स करते हैं, ठीक है। तो अगर हम विटामिन्स का क्लासिफाई करेंगे तो पहला क्लासिफिकेशन होता है upon their solubility in water और फैट, ठीक है। फैट सॉल्यूबल विटामिन्स कौन से होते हैं? बहुत ही सिंपल, आप नाम से भी समझ रहे हो क्या मतलब है इसका। ये वो ऑयली सब्सटेंस होते हैं that are not readily soluble in water. Fat soluble vitamins मतलब फैट सॉल्यूबल, वाटर पे सॉल्यूबल नहीं है, फैट सॉल्यूबल है। अच्छा, फैट ऑयल कहते हैं ना, ऑयली मत खाओ, फैट हो जाओ, मतलब मोटे हो जाओगे, तो ऑयली दैट इज, ये जो फैट सॉल्यूबल है ये ऑयली सब्सटेंस है जो कि readily, they are not readily soluble in water, they are soluble in oils and fats. Fat soluble है तो फैट और ऑयल में सॉल्यूबल होंगे, ठीक है ma'am. This group of vitamins includes vitamin A, D, E and K.
ठीक है, तो ये हमारे फैट सॉल्यूबल विटामिन हो गए जिसकी इमेज आपको दिख रही होगी, राइट। ठीक है, ये देख के कहीं खाना खाने मत चले जाना तुम लोग, पहले वीडियो पूरा करो फिर खा लेना। नाउ फैट सॉल्यूबल विटामिन, कुछ कह रहे होंगे मैम हम खाते खाते ही वीडियो देख रहे हैं। वाटर सॉल्यूबल विटामिन क्या है? जो वाटर में सॉल्यूबल होंगे। So this group of vitamins includes vitamins of group B complex वाला, vitamin C etcetera. The water soluble vitamins as stored in much lesser amount in the cells, बहुत कम अमाउंट में हमारी बॉडी में ऑलरेडी वो प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो जैसे कि विटामिन सी हो गया, जैसे कि विटामिन बी हो गया, ये क्या है हमारे, ये हमारे ऊपर वाले फैट सॉल्यूबल हैं जो ऑयल और फैट्स में, अ, सॉल्यूबल होते हैं, और नीचे वाले हमारे वाटर में सॉल्यूबल होते हैं। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है बेटा न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड क्या है? Every generation of every species resembles in its specific ancestors in many ways. अगर आपको मैं बोलूं कि, अ, फॉर एग्जांपल आप कभी, अ, अपने पे-, मतलब हम लोग कहते हैं ना कि ये जो बच्चा है एकदम अपने पेरेंट्स की तरह दिख रहा है, राइट। जैसे कि सैफ अली खान का बेटा एग्जैक्ट सैफ अली खान ही लगने लगता है, राइट। कभी-कभी सैफ अली खान से ज़्यादा भी वो सैफ अली खान लगने लगता है। जैसे शाहरुख खान का जो सन है वो शाहरुख खान की तरह ही लगता है। तो दैट इज लाइक कुछ फीचर्स मिलते हैं, इट्स नॉट लाइक हर एक फीचर मिल रहा है हर जगह पे ऐसे ही होता है सेम, लेकिन कई बार मैक्सिमम टाइम्स ये होता है कि जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन जो होती है उनके फीचर्स मिल रहे होते हैं, राइट। तो ये क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड, यही से आपको समझना है। एक्चुअली में क्या होता है, किसी भी सेल में, अ, सेंटर में क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है, उसके अंदर पाया जाता है न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। नाउ ये किस टाइप के होते हैं, दो टाइप के आपको पढ़ने होते हैं, दो टाइप के न्यूक्लिक एसिड आपको पढ़ने हैं। एक होता है डीएनए, बहुत आपने सुना होगा नाम, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड जिसको बोलते हैं, एंड आरएनए जिसको आप राइबोन्यूक्लिक एसिड बोलते हो, डीएनए एंड आरएनए, ठीक है। कॉम्पोजिशन ऑफ न्यूक्लिक एसिड समझो पहले तो, ये न्यूक्लिक एसिड किस तरीके से बना है, कैसे कंपोज होता है। ये तीन चीजों से मिलके बना होता है। पहला होता है पेंटोज शुगर, ठीक है। दूसरा होता है नाइट्रोजन कंटेनिंग हेट्रोसाइक्लिक बेस, एक नाइट्रोजन कंटेनिंग हेट्रोसाइक्लिक बेस, और तीसरा होता है फॉस्फोरिक एसिड, एच थ्री पी ओ फोर वाला, ठीक है। अब देखो कई तरीके के होते हैं, जैसे कि purine, adenine, guanine, cytosine, cytosine कहाँ रहा, ये रहा साइटोसिन, साइटोसिन, थायमीन, यूरेसिल, ये कई तरीके के होते हैं, अभी, अ, बताएंगे आपको डीएनए में और आरएनए में क्या-क्या पाया जाता है, ठीक है। नाउ अगर आप इसका स्ट्रक्चर बनाओ तो इसमें क्या-क्या दिखेगा आपको। सबसे पहले दिखेगा आपको पेंटोज शुगर। क्या दिखेगा? पेंटोज शुगर। तो ये जो बना हुआ है ये क्या बना है, पांच कार्बन का शुगर मॉलिक्यूल बना है। शुगर समझ गए ना, पांच कार्बन का शुगर बना हुआ है। सेकंड में आपको क्या दिखेगा, नाइट्रोजन कंटेनिंग हेट्रोसाइक्लिक बेस, एक नाइट्रोजन कंटेनिंग हेट्रोसाइक्लिक बेस दिखेगा, और थर्ड में दिखेगा फॉस्फोरिक एसिड। अभी इसका स्ट्रक्चर मैं आपको आगे समझाने वाली हूँ। फिलहाल डीएनए और आरएनए में क्या डिफरेंस होता है कि डीएनए में बेटा दोनों में ना चार टाइप के न्यूक्लिक एसिड पाए जाते हैं। अगर मैं बोलूं कौन सा बेस डीएनए में पाया जाता है और कौन सा बेस आरएनए में पाया जाता है, तो क्या बोलोगे आप? जो बेस डीएनए में पाया जाता है वो कौन कौन सा होता है? वो होता है आपका adenine, guanine, cytosine and thymine. Adenine, guanine, cytosine and thymine, A G C T, A G C T, ठीक है, adenine, guanine and cytosine and thymine. अब आपको अगर मैं बोलूं कि ये तो हो गया डीएनए का, आरएनए का बताओ, तो आपको क्या करना है, सिंपल इन चारों में से ए जी सी टी की जगह पे यू लगा देना है, तो ये बन गया आरएनए के बेसिस। ये क्या क्या है, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और लास्ट में आ गया यूरासिल। सो यूरासिल को आपको थायमीन से रिप्लेस कर, थायमीन को आपको सॉरी यूरासिल से रिप्लेस कर देना है, तो आप आरएनए बना दोगे। क्लियर है? आरएनए और डीएनए बन गए। तो डीएनए में कौन से बेसेस होते हैं, चार बेस होते हैं, adenine, guanine, cytosine and thymine. और अगर मैं बात करूं आरएनए की तो adenine, guanine, cytosine and thymine की जगह क्या आ जाएगा, यूरेसिल आ जाएगा। थायमीन की जगह क्या आ जाएगा, यूरेसिल आ जाएगा। ठीक है, next structure of nucleic acid कैसे होता है? एक होता है न्यूक्लियोसाइड, एक होता है न्यूक्लियोटाइड। ध्यान से समझना, न्यूक्लियोसाइड एंड न्यूक्लियोटाइड। उससे पहले आप इसका स्ट्रक्चर नॉर्मल समझो। ये देखो, ये स्ट्रक्चर बना है, ये क्या है बेटा, ये है पेंटोज शुगर जो हम बता रहे थे, शुगर। ऊपर क्या लगा है देखो, बेस, और यहाँ पे क्या है, फॉस्फोरिक एसिड। तो ये तीन चीजों से मिलके बना होता है, phosphoric acid, phosphoric acid, sugar, pentose sugar जिसको आप बोलते हो, पेंटोज शुगर और बेस। क्या तीनों चीजें आपको दिख गई स्ट्रक्चर में? हाँ मैम, हमको तीनों चीजें दिख गई। ऊपर बेस है, फर्स्ट नंबर पे पेंटोज शुगर, और सेंटर में क्या है इसके, शुगर पेंटोज है। क्लियर है? नाउ न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, समझना ध्यान से, फर्स्ट पोजीशन ध्यान से देखना। A unit formed by the attachment of a base to one position of sugar is known as nucleoside. अगर फर्स्ट पोजीशन के बेस फर्स्ट पोजीशन पे लगा है, if a unit formed by the attachment of a base in the first position of the sugar, it is known as nucleoside. तो उसको क्या बोलेंगे, न्यूक्लियोसाइड। तो मैम न्यूक्लियोटाइड क्या है? When nucleoside is linked with phosphoric acid at the fifth position of the sugar moiety, the unit obtained is called nucleotide. नहीं समझ में आया? चलो समझाते हैं। देखो, अगर शुगर के साथ बेस को मिला दोगे तो वो बनाएगा बेटा न्यूक्लियोसाइड। समझ में आया? शुगर के साथ बेस मिला है तो न्यूक्लियोसाइड, ठीक है मैम समझ गए, फर्स्ट पोजीशन पे, ठीक है। अब अगर इसी शुगर में शुगर प्लस बेस जो था इसमें हम क्या मिला दें, फॉस्फोरिक एसिड मिला दें, फॉस्फोरिक एसिड मिला दें, तो ये बेटा बन जाएगा आपका न्यूक्लियोटाइड। अब बताओ कोई दिक्कत, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड। अब बताओ कोई दिक्कत, न्यूक्लियोसाइड क्या है, शुगर और बेस, फर्स्ट पोजीशन पे बेस, शुगर के फर्स्ट पोजीशन पे हमने क्या लगा दिया, बेस को लगा दिया, तो न्यूक्लियोसाइड। अब अगर हमने उसके फिफ्थ पोजीशन पे, इन दोनों शुगर के फिफ्थ पोजीशन पे क्या लगा दिया, फॉस्फोरिक एसिड लगा दिया, तो वो न्यूक्लियोटाइड है। तो सिंपल वर्ड्स में अगर मैं बोलूं तो न्यूक्लियोटाइड में ऐड कर दो फॉस्फोरिक एसिड, तो वो क्या बनाएगा, वो हमारा न्यूक्लियो, सॉरी न्यूक्लियोसाइड, टाइड लिख दिया गलती से, nucleotide, nucleo S I D E, nucleoside में फॉस्फोरिक एसिड लगा दो तो न्यूक्लियोटाइड बन जाता है। समझ में आ गया सबको? ओके, सो अगर ये हो गया, the unit obtained is called the nucleotide. तो सिंपल अगर आपने स्ट्रक्चर से समझ सकते हो आप, शुगर मॉलिक्यूल था नॉर्मल सा, उसमें आपने बेस लगा दिया तो ये हो गया nucleoside, nucleoside of DNA, nucleoside from RNA. अच्छा मैम डीएनए और आरएनए ये क्या मतलब हो गया? अच्छा ध्यान से समझो, डीएनए होता क्या है, what do you understand by DNA? ये होता है ma'am deoxy ribo nuclei nucleic acid, right. अब मैं बोलूं आरएनए तो राइबो न्यूक्लिक एसिड समथिंग होता है। डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक मतलब deoxy, removal of oxy group, OH group का removal is deoxy ribo nucleic acid. तो ध्यान से देखो स्ट्रक्चर को, आई होप सो स्ट्रक्चर पूरा विजिबल होगा। हाँ तो देखो क्या दिख रहा है, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, ओएच लगा हुआ है, यहाँ पे एच लगा हुआ है। इस वाले को ध्यान से देखो, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एच लगा हुआ है, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एच लगा हुआ है। मतलब मैम यहाँ पे ओएच है, वहां पे एच है, हाँ जहां पे ओएच है वहां पे एच है, यानी कि ओएच को हटा दिया, डी ऑक्सी, ऑक्सी ग्रुप को आपने हटा दिया, तो ये क्या बन गया हमारा, <clears throat> ये बन गया हमारा डीएनए डीऑक्सी, ओ वाला ग्रुप हटा दिया, और ये आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड। अब समझ में आया क्या डिफरेंस है दोनों में? ठीक है, तो ये तो हमारे डीएनए और आरएनए का डिफरेंस था। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड का डिफरेंस बता दिया। अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट स्लाइड में, जिसको हमने, हाँ, जिसमें हमको पढ़ना है फॉर्मेशन ऑफ डाइन्यूक्लियोटाइड। डाइन्यूक्लियोटाइड मतलब मैम दो न्यूक्लियोटाइड वाले होंगे। न्यूक्लियोटाइड तो समझ गया ना, शुगर होगा, बेस होगा और हमारा फॉस्फोरिक एसिड होगा। ठीक है, ठीक है। अब इसको बनाते कैसे हैं, तो अगर हम बोले ये किस बॉन्ड से दो आप न्यूक्लियर न्यूक्लियर एसिड जोड़ रहे हो तो किस बॉन्ड से जुड़ा होता है, तो वो जुड़ा होता है फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज से। किससे जुड़ा होता है? फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज से। ये चीज ध्यान याद रखना। Nucleotides are joined together by phosphodiester linkage between 5 dash and 3 dash carbon atoms of the pentose sugar. ये आपने पेंटोज शुगर लिया, एक नंबर 1 एक नंबर 2। अब देखो क्या होगा, फिफ्थ, फिफ्थ वाला एंड जो 3 डैश वाला कार्बन है, 5 डैश वाला एंड जो 3 डैश वाला कार्बन, देखो यहाँ पे आपने डैश देख सकते हो, यहाँ 1 2 3 4 5 और सब में डैश लगा देते हैं ऐसे। तो मैंने क्या बोला, फिफ्थ डैश वाला कार्बन, कौन सा वाला कार्बन, फिफ्थ डैश वाला कार्बन एंड 3 डैश वाला कार्बन, कौन सा वाला यहाँ पर आ, 3 डैश वाला कार्बन, इन दोनों की बात हो रही है। ठीक है, so the fifth dash and 3 dash carbon atom से जो पेंटोज शुगर है उसमें क्या है, ज्वाइन होगा एक दूसरे से, that is known as phosphodiester linkage. ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ये देखो इन दोनों को जोड़ा तो फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज हो गया। क्या हो गया, फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज। देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये वाला OH फिफ्थ वाला ठीक है, तो फिफ्थ पोजीशन वाला और थर्ड पोजीशन वाला आपस में मिला और उसने क्या बना दिया, ये देखो यहाँ पे फिफ्थ वाला और थर्ड वाला मिला और उसने, सॉरी फिफ्थ वाला और थर्ड वाला मिला और इसने क्या बना दिया, एक दो न्यूक्लियाई एसिड को जोड़ दिया, यानी कि इसने क्या बना दिया, डाई, क्या बना दिया, डाई न्यूक्लियोटाइड। समझ जाओगे डाई न्यूक्लियोटाइड क्या होता है? दो न्यूक्लियोटाइड को जोड़ रहे हैं तो डाई न्यूक्लियोटाइड किससे जुड़ते हैं? तो ये जुड़ते हैं फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज से। फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज किस किस कार्बन के बीच में होता है? तो फाइव डैश और थ्री डैश वाले कार्बन के बीच में होता है। ये रहा हमारा फाइव डैश वाला कार्बन, ये रहा हमारा थ्री डैश वाला कार्बन, दोनों को आपने जोड़ दिया। देखो यहाँ पे थ्री डैश वाले में फॉस्फेट वाला कनेक्टेड था तो दोनों को आपने जोड़ दिया तो ये बन गया हम, सॉरी सॉरी फिफ्थ वाले में फॉस्फो, फॉस्फोरिक ग्रुप कनेक्टेड था तो इस फिफ्थ वाले कार्बन को जोड़ दिया हमने इसके थर्ड वाले कार्बन से, तो ये क्या बन गया हमारा फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज बन गया इन दोनों के बीच में। क्लियर है? Now information regarding the sequence of nucleotides in the chain of a nucleic acid is called its primary structure. इसी को आप प्राइमरी स्ट्रक्चर बोलोगे। शुगर के साथ बेस लगाया फॉस्फेट, तो फॉस्फेट इस शुगर के कार्बन के साथ थ्री डैश और फिफ्थ डैश वाले कार्बन के साथ जो जुड़ा है, एन टाइम्स ऑफ इसने ये बना लिया है और ये हमारा बन के आ गया। तो ये प्राइमरी स्ट्रक्चर इसका, प्राइमरी नॉर्मल स्ट्रक्चर इसका, ठीक है। Okay, next, DNA RNA secondary structure कैसे बनते हैं? सो वॉटसन एंड क्रिक ने एक डबल स्ट्रैंड हेलिक्स स्ट्रक्चर बताया था जो कुछ इस तरीके से दिखता था, ठीक है। Now adenine pairs with thiamine, जो जिसके साथ, अभी मैंने बताया ना डीएनए में क्या क्या होता है, adenine, guanine, cytosine and thymine, right. तो एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमीन कोई भी आपस में अपने मर्जी से नहीं कनेक्टेड होते हैं। एडेनिन जो होता है वो हमेशा और हमेशा थायमीन के साथ जुड़ता है। एडेनिन हमेशा किसके साथ जुड़ता है? थायमीन के साथ जुड़ता है। तो ग्वानिन किसके साथ जुड़ेगा? साइटोसिन के साथ ही जुड़ेगा हमेशा, ओनली, सिर्फ और सिर्फ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये स्ट्रक्चर, तो ये डबल वाला स्ट्रैंडेड हेलिक्स स्ट्रक्चर बनाया था, किसने बनाया था? वॉटसन ने एंड क्रिक ने ये स्ट्रक्चर दिया था, डबल हेलिक्स। देखो एक हेलिक्स ये होता है जो अभी आप पढ़े हो पीछे, और दूसरा हेलिक्स इसी में लगा दिया। So double stranded helix structure. बीच में देखो सबके बॉन्ड लगे हुए हैं, ये भी आप देख सकते हो ना। तो ये क्या है? साइटोसिन, और साइटोसिन के साथ हमेशा क्या लगा होगा? ग्वानिन। तो cytosine, guanine, adenine, thymine, adenine, thymine, cytosine, guanine, ऐसे सब लगे हुए हैं, सब साथ में ऐसे ही लगे हुए हैं, इसी बेस पेयर से लगे हुए हैं। तो इसका बेस पेयर लगा हुआ है, शुगर फॉस्फेट बैकबोन बन जाती है, तो एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और ये नाइट्रोजनस बेस लगे हुए हैं। अभी हमने बेस आपको पढ़ाए थे, वही लगे हुए हैं। अगर हम बात करें आरएनए की, तो आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर होता है, इसके दोनों को जोड़ नहीं जोड़ना है, एक को उठा के ले आना है, तो दैट इज आरएनए। आरएनए का स्ट्रक्चर सिंगल स्ट्रैंडेड होता है कुछ इस तरीके से।
ठीक है, आरएनए कुछ इस तरीके से, देखो cytosine, guanine, adenine and uracil आ जाता है। यहाँ पे क्या आ जाता है? यूरेसिल आ जाता है। ये भी एक हेलिक्स स्ट्रक्चर है। ये किसका है? आरएनए का है। वो किसका है? हमारे डीएनए का है। देखो यहाँ पे क्या लगे हुए हैं? ये हमारे न्यूक्लियोसाइड्स लगे हुए हैं, न्यूक्लियोबेसिस लगे हुए हैं आप कह लो। Now single stranded structure of RNA, इसमें आरएनए मॉलिक्यूल्स तीन टाइप के होते हैं। एक मैसेंजर आरएनए जो मैसेज ट्रांसफर करते हैं, एक ट्रांसफर आरएनए जिसको टीआरएनए बोलते हैं, और लास्ट होता है राइबो, राइबोसोमल आरएनए जिसको आप आरआरएनए के नाम से जानते हो। इसके बारे में कुछ भी आपको बहुत डिटेल में नहीं समझना है, बेसिकली आपको इतना ही जानना है इस वाले में। क्लियर है? नेक्स्ट लास्ट स्लाइड है हमारी लिपिड्स एंड हार्मोन्स। तो लिपिड्स क्या होता है? लिपिड्स होते हैं large and diverse group of naturally occurring organic compounds that are insoluble in water but are soluble in non polar organic compounds. तो लिपिड्स और ये जो आपके हार्मोन्स हैं, इसमें आपको कुछ भी बहुत डिटेल अगेन स्टडी बहुत ज़्यादा नहीं करनी है। बेसिकली आपको इस चैप्टर में सबसे ज़्यादा जो समझना था वो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर, ग्लूकोज के बारे में हर एक बात, फिर फ्रक्टोज के बारे में हर एक बात बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़नी थी। फिर जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो मैं बताती जा रही हूँ उसके अलावा कुछ भी उससे कोई भी डिटेल्ड चीज़ नहीं आएगी। उसमें अगर मैं कोई चीज़, कोई स्लाइड को सिर्फ कोई लाइन रीड कर रही हूँ तो दैट इज उसका कोई सेंस नहीं है, ठीक है, दैट इज वो बस उतनी ही है। इस चैप्टर में मोस्टली क्वेश्चंस इन्हीं, अ, मेन मेन चीज़ें जिससे आती हैं वो मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दी। अब ये सब आपको सिंपल, आपको पता है हार्मोन क्या होता है, ये सबको पता है हार्मोन्स क्या होते हैं, तो ये सिंपल बेसिक चीज़ है, ठीक है, ये आपको एज इट इज पढ़ लेनी है। तो लिपिड्स कोई पूछेगा क्या होता है, तो लिपिड्स क्या होता है, ये बहुत ही लार्ज और डाइवर्स ग्रुप होते हैं जो नेचुरली अकरिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के होते हैं, जो कि कैसे हैं, इनसॉल्यूबल है वाटर में और सॉल्यूबल है किसमें, नॉन पोलर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में। लिपिड समझ में आ गया? नाउ कैसे लिपिड्स होते हैं, जैसे कि ऑयल्स ले लो, जैसे कि फैट्स ले लो, जैसे कि वैक्सेस ले लो। ऑयल क्या सॉल्यूबल है वाटर में? नहीं, ऑयल इनसॉल्यूबल, लेकिन नॉन पोलर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ऑयल जो है वो सॉल्यूबल हो जाएगा, ठीक है। ओके, हार्मोन्स क्या होते हैं? Hormone is a chemical released by cell of a gland in one part of the body. जो कोई सेल जो है वो रिलीज करता है वो केमिकल सब्सटेंस, तो उसी को हम बोलते हैं hormone. If then sends are messages that affect cells in other parts of our organism. फिर उसके बाद वो जैसे कि हमने बोला कि हमें फॉर एग्जाम्पल ये पेन उठा के वहाँ रखना है, तो ये पहले हमारे ब्रेन से मैसेज जा रही है, ये सब आपने बायो में नॉर्मल जो पढ़ा हुआ है बस वही बात है। तो दैट इज वो फर्दर उस मैसेज को ट्रांसफर करते हैं, ठीक है, अदर अदर पार्ट्स में। कोई इंपॉर्टेंट हार्मोन की अगर हम लोग बात करें तो adrenal, adrenaline, insulin, thyroxine and pituitary hormones, ये सब हमारे कुछ इंपॉर्टेंट हार्मोन्स आते हैं। क्लियर है? Okay, so yes, that's it for today. That's it, that is, this is all about biomolecules. So biological chemistry जब मिल जाती है सो इट फॉर्म्स बायोमोलिक्यूल्स। इसमें जो जो चीज़ें बताई हैं इंपॉर्टेंट वो बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। ग्लूकोज, देन उसके बाद उसका स्ट्रक्चर है वो, और स्ट्रक्चर एक का समझ गए तो बाकी सबका आसान लगने लगेगा। इसीलिए मैं बार-बार बोल रही हूँ एक का समझ लो, एक का बैठ के खुद से कॉपी में ड्रॉ कर लो, समझ जाओ, तो सेकंड आपको अपने आप आपका हाथ एकदम स्मूथ हो जाएगा उसके लिए, ठीक है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, keep studying.